Hello and welcome to Sports Yaari. और आईपीएल ऑक्शन के बाद हमारी कोशिश ये है कि लगातार आपसे जो न्यू इंक्लूजन्स हुए उन खिलाड़ियों से मिलवाया जाए। पीछे MUMBAI INDIANS का लोगो हल्का सा आपको दिख रहा है, हल्के से ये देखिए रोहित शर्मा भी हैं। और अब जो हमारे साथ मेहमान जुड़ेंगे वो भी MUMBAI INDIANS की जो है एमआई पलटन उसमें शामिल हुए हैं, mohammad arshad khan। उनकी दो मिनट की क्लिप शेयर हुई थी सोशल मीडिया पर, MUMBAI INDIANS ने भी उसको शेयर किया था और उसके बाद इतने सारे सवाल, इतने सारे लोगों में दिलचस्पी। तो आज हमारे साथ जुड़ेंगे अरशद भाई, उनसे पूरी बातचीत भी करेंगे। अरशद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। और दो मिनट की क्लिप आपकी इस तरीके से वायरल होगी, अंदाजा था आपको?
हाँ, नहीं, ऐसा कोई मुझे अंदाजा नहीं था। बट MUMBAI INDIANS ने जब शेयर किया तो वो काफ़ी वायरल हुआ।
हाँ जी, और थोड़ा सा जैसे अलग-अलग आपका चल रहा था कि अनकैप्ड ऑलराउंडर्स में आप थे और आपके जो परफॉर्मेंस भी जो हम चर्चा भी कर रहे थे कि भाई कर्नल सी के नायडू में ऑलमोस्ट 400 रन, 36 विकेटें और आपकी गेंद जिस तरीके से मूव हो रही है तो वो बहुत ज़्यादा चर्चा में है। और लोग कहीं कहीं लिख रहे थे कि यार कि ये तो हमें ट्रेंट बोल्ट मुंबई के पास नहीं है, बट उसी तरीके के खिलाड़ी मिल गए हैं।
अ, ट्रेंट बोल्ट तो काफ़ी अ, बड़े प्लेयर हैं, इंटरनेशनल लेवल पे वो परफॉर्म करते हैं। बट अ, हाँ, मेरे पास इन स्विंग है और वेरिएशन, और मैं साथ में रहकर भी सीख जाऊंगा, ज़हीर भाई हैं। और
तो जैसे आपने बताया बीता सीजन भी आप जो अंडर 25 जो स्टेट चैंपियनशिप होते हैं उसके आप हाईएस्ट विकेट टेकर रहे थे, तो थोड़ा सा बताएंगे कि पिछला पूरा सीजन किस तरीके से रहा और ट्रायल्स जो आपने MUMBAI INDIANS या फिर कहीं और पर अगर दिए हो तो ट्रायल्स में किस तरीके की थोड़ी रही थी जर्नी?
अभी अ, जो आप सीजन की बात कर रहे हैं वो तो दो साल पहले का था, कॉल सी के नायडू।
हम्म, हम्म,
करंटली अंडर 25 जो टूर्नामेंट हुआ था, वनडे टूर्नामेंट, उस पे अ, मैंने पांच मैच खेले थे और पांच मैच में बारह विकेट थे।
हम्म,
और उस वक्त वहां पर MUMBAI INDIANS के स्काउट्स मौजूद थे।
हम्म।
तो जब मुझे देखा तो वही ट्रायल्स में उन्होंने मुझे बुलाया और फिर वही चीजें हुई। फिर
ट्रायल्स में क्या कुछ सिनेरियो मिला था कुछ आपको? है क्योंकि जैसे तिलक से भी हमारी बात हुई थी तो तिलक ने बोला कि मैं भी जब ट्रायल्स में गया तो वहाँ पर सचिन सर, रोहित सर ये लोग थे, तो उनको देखकर थोड़ा सा गूज बम्स टाइप हो गई थी। तो आपके साथ क्या कुछ आपने एक्सपीरियंस किया वहाँ पर?
मैं जब फर्स्ट ट्रायल में गया था, जब सचिन सर नहीं थे, आ, उस वक्त पार्थिव पटेल, राहुल सर, किरण मोरे सर, ये सभी लोग थे।
हम्म।
और उस ट्रायल में काफ़ी बूस्ट हुआ था मैं, क्योंकि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा बैटिंग करने का मौका मिला था।
बॉलिंग तो मिली करने का मौका मिला ही था, लेकिन बैटिंग भी करने का ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिला। तो तब मुझे लगा कि हाँ, एक ऑलराउंडर के तौर पर मुझे देखा, तो वो मुझे काफ़ी बूस्ट किया था।
अच्छा, आपकी ऑलराउंड एबिलिटी की जो चर्चा भी हो रही है, जो मैंने क्लिप की भी बात करी उसमें गेंदबाजी भी है और बल्लेबाजी भी है, तो थोड़ा सा जो बल्लेबाजी देखकर नजर आया तो उसमें ऐसे लगा कि भाई जैसे हम कहते हैं कि भाई बाउंड्री हिटर और ज़्यादा लंबे शॉट्स लगाने वाले, तो थोड़ा सा उस पर आप बताना चाहिए क्योंकि क्लिप वो लिमिटेड है। जैसे आपने बताया कि आपने 400 अराउंड ऑलमोस्ट 400 रन स्कोर करे थे कर्नल सी के नायडू ट्रॉफी में, तो सारे तो हिटें लगाकर आए नहीं होंगे, तो किस क्रम पर आप बल्लेबाजी करते हैं और थोड़ा सा बैटिंग के बारे में अगर अपना बताएं।
मैं सात नंबर पे बल्लेबाजी करता हूँ अम, और वहाँ पर मोस्टली ऐसा होता है कि कभी चैलेंजिंग होती है ज़्यादातर,
हम्म।
और वो मैं पसंद करता हूँ। लाइक जो हमारा मैच था आसाम के अगेंस्ट, हमारे 67 पे सेवन विकेट्स गिर चुके थे।
हम्म।
Then वहाँ से पार्टनरशिप कर करके अ, मैंने 134 स्कोर किया और टीम के 300 के पार ले गया था। तो वो इस तरह की सिचुएशन बनती रहती थी मैचेस में, वहाँ से फिर टीम को लेके जाना होता था।
और जैसे आपने ज़हीर सर का जिक्र किया, वो खुद एक इंडिया के जब हम बात करते हैं भाई कि लेफ्ट आर्म सीमर से ज़्यादा सक्सेसफुल वो हैं, तो वो कितना ज़्यादा आप लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं और क्या वही आपके मतलब ग्रोइंग अप आइडल वही रहे या फिर कोई और रहे?
देखिए, जब मैं छोटा था तो काफ़ी कोशिश करता था कि ज़हीर सर का एक्शन कॉपी कर पाऊँ, बट वो मैं तो नहीं कर पाता था, मेरे बड़े भाई हैं,
जी,
वो करते थे काफ़ी ज़हीर का एक्शन की कॉपी, मैं नहीं कर पाता था। तो मैंने शोएब अख्तर के एक्शन काफ़ी ट्राई किए हैं पहले, बट ज़हीर भाई एक अलग ही अलग चीज़ है।
तो जैसे आपने बोला कि ज़हीर भाई फिर शोएब अख्तर का भी ट्राई किया, तो शायद पेस के लिए ज़्यादा थ्राइव करते थे, और अभी एज ऑफ now कुछ एडिशन अगर गेंदबाजी में करने हो तो कैसे आप सो, सोच रहे हैं? क्योंकि आप कह रहे हैं कि भाई बॉल अंदर आने वाला जो हम हमेशा बात करते हैं लेफ्ट आर्मर्स के साथ एसोसिएट करते हैं, तो क्या एक एस्पेक्ट पेस ऐसा है जिसमें और चाहते हैं आपकी इजाफा हो?
हाँ, मैं मतलब वेरिएशन बहुत ज़्यादा लाना चाहता हूँ क्योंकि टी ट्वेंटी क्रिकेट ही वेरिएशन का है। आप सिर्फ एक बॉल पे डिपेंड नहीं रह सकते हैं। तो मैं यही कोशिश करूँगा भी कि ज़्यादा से ज़्यादा वेरिएशन ले आऊँ।
और अरशद भाई आप एमपी से भी हैं, वहां से हमने देखा कि भाई आईपीएल में जिन्होंने रंग जमाया आवेश खान, पिछले सीजन की उनकी बड़ी बात हो रही है, वेंकटेश अय्यर, तो ये भी आपको एक कॉन्फिडेंस बूस्टर की तरह रहता होगा ना कि भाई प्लेयर्स जा रहे हैं not just domestic बल्कि आईपीएल जैसी इंटरनेशनल प्रेशर जहां पर होता है, और आवेश इंडिया भी खेल गए, वेंकी भी इंडिया खेल गए, तो ये सारी चीज़ें एक कॉन्फिडेंस बूस्टर रहती होंगी।
हाँ, हमेशा ये कॉन्फिडेंस बूस्टर रहती हैं और आवेश भाई और अय्यर भाई हमेशा अ, जो है कॉन्फिडेंस बढ़ाते हैं और उनका एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। जैसे आवेश भाई हैं, वो बताते हैं कि आईपीएल में उन्होंने जो चीज़ें की हैं, वो किस तरीके से इम्प्लीमेंट कर पाए। तो वो सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं उन लोगों एक इंस्पिरेशन, इंस्पिरेशन की तरह है हमारे लिए।
और अब रोहित शर्मा के लीडरशिप में खेलने को मिलेगा। अब रोहित शर्मा ऑल फॉर्मेट के कप्तान हैं, तो कितनी ज़्यादा वो एक्साइटमेंट है। एक तो उनको जो हम बात करते हैं, आप भी पहले शुरुआत में एज अ फैन ज़रूर आईपीएल देखा होगा, अब आप बतौर खिलाड़ी उस कैंप का हिस्सा होंगे, तो अलग-अलग टीम्स भी रहती हैं फेवरेट, और उसमें रोहित शर्मा की कप्तानी की हमेशा बात होती है, तो एज कप्तान कितना एक्साइटेड है कि यार रोहित शर्मा के साथ आप जुड़ेंगे?
जी, मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ क्योंकि अ, वो के कैप्टन हैं और हमारे पूरे देश को की कमान उन्होंने संभाली हुई है, तो उनके अंडर पर खेलना एक ड्रीम है मेरा, मतलब कि इस अपने देश के कप्तान के साथ मुझे खेलना है, उनके अंडर पर खेलना है।
अच्छा, फेवरेट टीम मुंबई ही थी। अमूमन वैसे प्लेयर्स बचते हैं जब वो सेलेक्ट हो जाते हैं और उनसे फिर पूछा जाता है कि फेवरेट टीम क्या थी, तो आपकी मुंबई ही थी या कोई और थी आपकी फेवरेट टीम आईपीएल में?
फेवरेट टीम मेरी केकेआर थी, बट मेरे से कोई भी कभी भी पूछता था कि तुम किस टीम से खेलना चाहते हो, तो मैं Mumbai Indians और चेन्नई सुपर किंग्स का ही नाम लिया करता था, क्योंकि मुझे ये फ्रेंचाइजी से ही रहता था कि मुझे इनसे खेलना है।
अ, कोई खास वजह अरशद भाई इन फ्रेंचाइजी से मतलब इतना इंटरेस्ट होने का कि यार यहीं से खेलना है?
और जिस मुं-, मुंबई से खेलने की ये वजह थी कि, अ, यहाँ पर जो टीम होती है एक बहुत अच्छी टीम होती है जो मोस्टली क्वालिफाई करती है, और यहाँ का जो स्टाफ है सबसे इम्पोर्टेंट चीज, अ, सचिन सर, जहीर सर, ये सभी लोग हैं, तो इनके लिए से, अ, काफी ज्यादा मुझे लगाव है मुंबई।
अच्छा, जैसे मुंबई की चर्चा चल रही है, अब रोहित शर्मा आपके साथ होंगे और खेलेंगे भी, बल्लेबाजी भी करेंगे आपके अगेंस्ट, तो उस बैटल के लिए आप एक्साइटेड हैं कि यार उनको नेट्स में इंप्रेस करना है? क्योंकि हमने देखा है कि लगातार आईपीएल में जो भी यंगस्टर इंप्रेस करता है काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन देते हैं। चेतन से बातचीत हुई थी, याद आता है कि चेतन ने आईपीएल में जब उनके अगेंस्ट बॉल किया चेतन साकरिया ने, तो रोहित ने उसी दिन कह दिया कि भाई आपको इंडिया खेलना है ना, आप पक्का खेलोगे। तो उस तरीके की है थोड़ी कि यार उनके अगेंस्ट परफॉर्म करके साबित करना है खुद को।
बिल्कुल, मैं तो यही चाहूंगा कि उनको इम्प्रेस करूं और यही नहीं और इंडिया के लिए भी खेलने के लिए उनको इम्प्रेस करूं, एक उन्हें देख पाऊं कि एक प्लेयर है जो खेल सकता है।
अच्छा, दूसरी चीज़ ये भी है, आप जैसे खुद ही आपने बोला कि पेस को लेकर भी आपको एक्साइटमेंट रही है बचपन से ही, जहीर खान, शोएब अख्तर, आपके पास जसप्रीत बुमराह हैं और आपके पास जोफ्रा आर्चर भी हैं, आप भी उस जोड़ी में एक डिफरेंट डायमेंशन ऐड करोगे, तो दूसरी वाली टीम्स क्या करें? लोग तो ये बात कर रहे हैं कि जब से बुमराह और आर्चर की जोड़ी बन गई है, इस सीजन में भले ही आर्चर नहीं होंगे, कह रहे हैं कि भाई आठ ओवर तो वैसे ही कम हो गए, आपको जो रन स्कोर करने हैं बाकी के ओवर्स में करने होंगे।
ये तो है। अ, जोफ्रा एंड बुमराह जो है ये खतरनाक बॉलरों पे गिने जाते हैं और मेरे हिसाब से अ, बहुत डिफिकल्ट होगा सामने की टीम जब अगर बुमराह और आर्चर एक ही टीम से बॉल डाल रहे होंगे, छोटे टोटल भी चेस करना बहुत मुश्किल होगा।
अच्छा, कुछ है ऐसा कि जो आप देख रहे हो कि जसप्रीत बुमराह से जब आप मिलेंगे आप उनसे कुछ बातचीत में कुछ सीखना चाहते हो? ऑब्वियसली आज की डेट में अगर हम बात करें तो अक्रॉस फॉर्मेट्स नंबर वन गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ही हैं।
जस्ट नो डाउट, मैं जसप्रीत बुमराह से उनसे यॉर्कर्स सीखना चाहूंगा जो इतनी परफेक्ट रहती है उनकी।
तो हो सकता है कि फिर आपकी भी ट्रेनिंग का हिस्सा जो हमने देखा कि लसित मलिंगा का इन्फ्लुएंस बड़ा रहा था शुरुआत में, और बुमराह का भी ये था कि वो जैसे टेनिस क्रिकेट भी खेले थे और शुरुआत में एक मैंने उन पर स्टोरी पहले करी थी तो अपने रूम पे भी बैठते थे, तो जैसे सामने का दीवार है तो उसके बेस पर वो टारगेट करते रहते थे हमेशा कि भाई ऐसे बॉल डालना है, ऐसे बॉल डालना है। तो इसी से आपकी क्रिकेट जर्नी के बारे में जानना चाहूंगा, क्योंकि आपकी क्रिकेट जर्नी अभी दुनिया के सामने उस तरीके से नहीं है। सबको कर्नल सी के नायडू की मैंने बात करी वो पता है, सबको ये पता है कि भाई जो आपने अंडर 25 में बेस्ट बॉलर आप रहे, लेकिन शुरुआत कहाँ से हुई, कैसे हुई, अगर आप थोड़ा बताएं।
देखिए, अ, शुरुआत तो काफी पहले हुई थी। 2006 में पहली बार मैं अंडर 17 का टूर्नामेंट इस पे दो प्लेयर अंडर 14 के खेलने होते थे, उसमें मैं पहली बार सिलेक्ट हुआ था। वहां से ये जर्नी शुरू। Then 2008 में अंडर 14 के टूर्नामेंट में अ, मैंने अपनी टीम को फाइनल तक ले गया था अच्छी बैटिंग करके। तब मेरे फादर ने मुझे वहां पर देखा कि ये खेल रहा है, अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तब उन्होंने मन बना लिया था कि ये नहीं, इसको मेरे को क्रिकेट ही खेलने देना है, इसको नहीं है कुछ।
तो जैसे भाई आपने ये भी बताया कि आपके जो बड़े भाई हैं वो एग्जैक्ट जहीर खान का एक्शन करते थे कॉपी, तो वो भी I think cricket ही खेल रहे होंगे, आप भी क्रिकेट खेल रहे थे, तो किस तरीके से फिर जर्नी रही? साथ में भाइयों का भी कंपटीशन चलता था, जैसे हम सुनते हैं किससे कहानियां इरफान पठान, यूसुफ पठान की, उनका आपस में चलता था।
जब हम लोकल में खेला करते थे, मतलब टेनिस बॉल का मैच होते थे हमारे, तो टेनिस बॉल के जब मैच खेलते थे तो मेरे जो मैं हम तीन भाई हैं, मैं सबसे छोटा हूँ, मेरे से बड़े वाले जो हैं तो वो काफी टैलेंटेड थे, ऑलराउंडर थे और वो दोनों राइट ही लेफ्ट ही दोनों बैटिंग करते थे।
हम्म हम्म।
तो जब उनके साथ मेरा कंपटीशन चलता था कि अ, इनको आउट करना है, इनको छक्के मारने हैं, तो वो मुझे काफी छक्के मारा करते थे।
<laughs> तो वो छक्के मारा करते थे आपको। और ऐसे ही आपने जैसे बताया तो याद आई मुझे शेफाली की कहानी है, जो शेफाली विमेंस टीम में है इंडिया के साथ, तो उनके साथ जब वो उनके पिताजी खेला करते थे तो उनको एक चैलेंज के तौर पर करते थे कि भाई दोनों भाई और भाई और बहनों खेलते थे, उनको चैलेंज रहता था कि जो अच्छा करेगा उसको पाँच रुपए दिया जाएंगे। तो ऐसे आप में रहता था कुछ इनाम मिलेगा जो अच्छा करेगा भाइयों में से?
ऐसा कभी कभी मेरे फादर किया करते थे कि अ, जो ज्यादा अच्छा खेलता था उसके लिए कुछ अ, तारीफें होती थी, कुछ गिफ्ट हो जाते थे।
अच्छा, आपकी जर्नी में जितना जो पढ़ा भी था तो उसमें ये था कि आपके जो फादर साहब हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा मतलब कि आपको ले जाना हो कहीं पर अकेडमीज प्रैक्टिस वगैरह के लिए, तो वो अब किस तरीके से देखते हैं आप उस पूरी जर्नी को कि जहाँ से शुरू हुई थी, जो उन्होंने सोचा, जैसे आपने बोला कि यार उन्होंने देखा, उन्होंने बोला कि यार मुझे अपने बच्चे को क्रिकेट ही खिलाना है, तो वो पूरी की जर्नी कैसे आप देखते हैं?
अ, मेरे फादर का सबसे ज़्यादा योगदान है मेरी जर्नी में, क्योंकि अ, जब मैं पहली बार खेलने गया था, मुझे याद है जब मैं लौटा था रात के लगभग 2-3 बज रहे थे। वो बस स्टैंड में खड़े हुए थे, ठंड का टाइम था, तो उतनी रात में मुझे लेने आना और ये सब चीजें लगातार चलती रही। मतलब ब- सिवनी ऐसी जगह है जहाँ जबलपुर से अगर आप रात को निकले तो 2-3 बजे आप पहुंचते थे।
हम्म,
रात को वहां पे गांव जाने के लिए गाड़ियां नहीं चलती थी, तो बाइक से वो मुझे लेने आते थे। और जब उन्हें लगा था कि भाई ये अच्छा कर रहा है, तो मैं पहले लकड़ी के बने हुए बैटों से खेलता था, अ, टेनिस बॉल।
हम्म।
तो उन्होंने फिर मेरे लिए एक लेदर बॉल का बैट लाया जो उस टाइम 3000 रुपए का था, और उस बैट से लगभग मैंने 5 साल खेला है।
तो आज जब पिक हुए होंगे आप ऑब्वियसली, तो आप ऑक्शन के वक्त कहाँ पर थे? और ये परिवार के लिए भी एक बहुत बड़ा लम्हा रहा होगा, क्योंकि ऑब्वियसली एक आईपीएल बहुत बड़ी स्टेज होती है, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पर परफॉर्मर्स होते हैं, बड़े-बड़े खिलाड़ी कभी-कभी अनसोल्ड चले आते हैं, तो वो ऑक्शन क्या आप परिवार के साथ थे या किस तरीके से कुछ कम्युनिकेशन हुआ?
ऑक्शन के वक्त मैं राजकोट में था
हम्म,
और जब ऑक्शन चल रहा था तो लगातार लोगों के फोन्स आ रहे थे कि हम तेरे लिए से ऑक्शन देख रहे हैं, तेरे लिए दुआएं कर रहे हैं। और यहाँ तक कि जिनसे कभी बात नहीं होती थी वो सभी लोग कॉल कर रहे थे
हम्म।
कि हम तेरे लिए दुआ कर रहे हैं कि तू सेलेक्ट हो जाए। कोई बोलता था केकेआर से, कोई बोलता था आरसीबी से, <laughs> सब अपनी अपनी टीमों के लिए बोल रहे थे। बट मुझे ये पता था कि मुझे MUMBAI INDIANS ने देखा है तो मेरे चांसेस वही हैं।
अच्छा, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस था आपको।
हाँ, एक कॉन्फिडेंस तो था कि इंडियंस ले सकती है मुझे।
अच्छा, फिर पापा से इंटरेक्शन कैसा रहा? फर्स्ट इंटरेक्शन आप जब आईपीएल में पिक हो गए वो किस तरीके का था? क्योंकि जैसे आपने बताया कि भाई रात रात भर ठंड में आना, फिर उस वक्त पर देर रात बाइक से घर ले आना, जमा किए हुए पैसों से, ऑब्वियसली ऐसे हम बात कर रहे हैं, और आपने बताया कि मिडिल क्लास फैमिलीज में एक बड़ा परिवार, उसमें जैसे उस वक्त पर आप बोल रहे हैं कि भाई 3000 का वो बल्ला था, तो इतना आसान नहीं रहता, उसमें आपने उन्होंने काफ़ी खुद की ज़रूरतें मारी होंगी ताकि वो आपको एक बेहतर भविष्य दे सकें।
हाँ जी, जब मेरी उनसे कॉल पे बात हुई तो उन्होंने ये बोला कि अल्लाह का शुक्र है, और उन्होंने ये बताया कि उन्होंने सबसे पहले अ, दो रकात नमाज पढ़ी मेरे सिलेक्शन के पास। तो वो इनफ था मेरे लिए कि उनके चेहरे पे हंसी थी, सारी चीजें, तो अलग ही चेहरा दिख रहा था उनका, खुश है वो।
और अरशद भाई, अभी जो MUMBAI INDIANS है, क्योंकि हार्दिक पंड्या, कृणाल पंड्या दोनों भाई चले गए और एक बहुत ज़्यादा बड़ी ताकत रही, और आपने ऐसे बोला कि यार शुरुआत से मैं देखता था, फॉलो करता था, तो उसका हिस्सा वो आपके रहे होंगे स्कीम ऑफ थिंग्स देखते हुए कि भाई कि कैसा ये परफॉर्म कर रहे हैं, तो एक वॉइड जो वहाँ पर क्रिएट हो रहा है और आप एक खुद एक ऑलराउंडर हैं, तो उस भूमिका में और उस तरीके का रोल निभाने के लिए कितना तैयार हैं आप?
जी, मैं तो पूरे तरीके से तैयार हूँ कि अ, MUMBAI INDIANS में जो अभी अ, एक ऑलराउंडर की ज़रूरत थी वो मैं पूरे तरीके से पूरी करूँ।
और पोलार्ड, पोलार्ड जैसा एक फिगर रहेगा, हालांकि उनकी जो करंट सीरीज है उतनी ज़्यादा नहीं गई, लेकिन हम सबको पता है कि भाई उनकी जो पावर हिटिंग है और सिक्स हिटिंग एबिलिटी है, उनसे कुछ लेने हैं गुर की भाई ये लंबे लंबे छक्के और एटविल जब मन करा छक्का मार दिया, ये कहाँ से आता है?
बिल्कुल, अ, उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, अ, किस तरीके से हार्ड हिटिंग होती है और बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेंगी।
और आईपीएल सिर्फ ये अपॉर्चुनिटी नहीं देता अरशद भाई कि सिर्फ आप अपनी टीममेट से मिलो, तो बाकी के भी जो आप टीम से मैचेस खेलते हो तो वहां पर इंटरेक्शन होते हैं, तो कोई ऐसे खास खिलाड़ी आपकी मतलब हैं जो रोल मॉडल माना हो, आइडल माना हो कि यार चलो दूसरी तरफ एम एस धोनी का नाम हम तो हमेशा सुनते ही हैं, क्या आपके लिए भी वही है एम एस धोनी?
एम एस धोनी है, विराट कोहली हैं और ऑस्ट्रेलियन प्लेयर हैं डेविड वार्नर, पैट कमिंस।
आपके लिए कोई फेवरेट, मतलब आपके जो क्रिकेटर है जिन पर आप करंटली आज, जैसे आपने बोला कि भाई बचपन में जहीर खान, इन पर मैं मॉडल करता था कि एक्शन ऐसा करूं, शोएब अख्तर का एक्शन कॉपी करूं, करंटली जो खिलाड़ी आपको लगता है कि मैं एक खुद एक ऑलराउंडर हूं, मुझे ऑलराउंडर बनना और मुझे एक ऐसा ऑलराउंडर बनना है।
मेरे फेवरेट अ, अभी बेन स्टोक्स हैं
हम्म,
और मैं चाहता हूं कि मतलब अ, जिस तरीके से उन्होंने अपने अ, देश के लिए किया है, मैं अपने देश के लिए करूं।
हम्म। और वही है कि उसके लिए आपको अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी और आईपीएल वो स्टेज देता है, प्लेटफॉर्म देता है जहां से काफ़ी खिलाड़ी जो हैं आगे जाते हैं। तो जो हमने अभी बात भी करी थी, जो फर्स्ट पे चेक आपको मिला है, तो उसके लिए कुछ तैयारियां की हैं कि भाई घर परिवार के लिए मुझे ये चीज़ देनी है या ये चीज़ गिफ्ट, क्योंकि हमेशा होता है कि भाई पहला जो एक बड़ा पे चेक होता है उसके लिए हमारे प्लान्स रहते हैं यार कि मम्मी पापा के लिए करना है या फिर भाई भैया के लिए करना है।
अभी ज़्यादा कुछ तो मैंने सोचा नहीं है। <laughs> बस अभी फोकस मेरा यही रहेगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्म करूं और जो चीज़ें वो तो बाद में हो ही जानी है।
जी बिल्कुल आपने कहा। और अभी आप बता भी रहे थे कि थोड़ा आप तैयारियों के लिहाज से ही आप रणजी ट्रॉफी स्क्वाड में भी थे, वहां पर पहले मुकाबले में हिस्सा भी थे, फिर आप अब किस तरीके से अभी तैयारियां चल रही हैं, क्योंकि अभी आप स्क्वाड का हिस्सा नहीं है, अभी रिलीज हुए हैं शायद।
हाँ जी, अभी मैं अम, ट्रेनिंग कर रहा हूँ, अ, यहीं मुंबई में ही हूँ और ट्रेनिंग चल रही है मेरी, और बस यही है अभी फिलहाल तो।
<laughs> चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अरशद भाई, आपसे बात करके बड़ा मज़ा भी आया और आपकी जर्नी भी जानी, क्योंकि काफ़ी लोगों को अभी पूरे तरीके से नहीं पता था। तो अब आई होप अब कुछ लोग जानेंगे और फिर जब आप मैदान पर उतरेंगे तो आपका खेल जिसे कहते हैं कि वो अपने आप में बोलेगा और पूरी कहानी को बयान करेगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया अरशद भाई, आप हमारे साथ जुड़े और ऑल द बेस्ट तैयारियों के लिहाज से, और आईपीएल में भी उम्मीद यही करेंगे कि आप इसी तरीके से छाएँ।
Thank you. Thank you, thank you.
Thank you so much.